नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. दीपावली के पाँच दिन यानी धनतेरस से लेकर भैया दूज तक, ये पाँच दिन बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिन है, क्योंकि इन दिनों में अगर विशेष प्रयोग कर लें तो जीवन में धन की कमी नहीं होती। वैसे तो धनतेरस आने पर हर किसी के घर में साफ सफाई का काम इसके पहले ही ख़त्म हो जाता है। आपने मकड़ी के जाले साफ किए, कीड़े मकोड़े भगाए, छिपकली आपने देखा होगा, क्योंकि ठंडा का मौसम होता है तो तमाम सामानों के पीछे छिपकली छिप कर रहती है और दीपावली की सफाई के कारण वो घर से बाहर चली जाती है। अब धनतेरस के दिन अगर छिपकली आपको दिख जाए, छिपकली अगर आए तो इसका मतलब है कि पूरे साल जमकर आएगा पैसा। लेकिन छिपकली का कौन सा व्यवहार आपको क्या देगा फल? अगर छिपकली जमीन पर चलते हुए नजर आए इस धनतेरस के दिन, तो छिपकली आपके घर पर जमीन पर चलती है तो इसका मतलब है घर में धन आने के नए रास्ते खुल जाते हैं। छिपकली का उत्तर दिशा की दीवार पर अगर चलते हुए आपको दिख जाए तो छिपकली ये बताती है कि अब जल्द ही आपके जीवन में बड़ा अवसर आपको मिलेगा, क्योंकि बड़ा धन का वो प्रतीक माना जाता है। अगर छत पर चले, सीलिंग पर, तब इसका भी मतलब होता है कि घर में सुख शांति और सकारात्मक ऊर्जा का वास पूरे साल रहेगा। अगर छिपकली गिर जाए, हालांकि इसको अशुभ माना जाता है, लेकिन एक बात याद रखिए, झाड़ू से नहीं भगाइएगा छिपकली को। यदि छिपकली जमीन पर गिर जाए तो आप आ, ये अपशकुन होता है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति के ऊपर गिर जाए तो ये बड़ा अपशकुन होता है। इसलिए आप स्नान करें, माँ लक्ष्मी से क्षमा मांगे और स्नान करने के पहले थोड़ा सा हल्दी नमक लेकर छत पर, छज्जे पर कहीं भी फेंक दें और इसके बाद नहा लें। नहाकर माँ लक्ष्मी के सामने या शिव जी के सामने घी का दिया जलाएं, दोष कट जाता है। छिपकली का आवाज़ करना, देखिए अगर छिपकली धनतेरस के दिन उसका आवाज़ सुनाई दे तो समझिए माँ लक्ष्मी आपके घर जरूर आएंगी। जैसे ही छिपकली दिखे आप एक छोटा सा काम करें। क्या करेंगे? थोड़ा सा अक्षत और थोड़ा सा कुमकुम अपने हाथों में लें और छिपकली के ऊपर दूर से ही फेंक दें। ऐसा करना मतलब आपने स्वागत किया। फिलहाल आपसे विदा लेंगे। अगर जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।